दोस्तों, अगर आप आपका एक gmail अकाउंट बहुत सारी वेबसाइट्स पे यूज करते हो रजिस्टर करने के लिए, तो ऐसे में आपको उन वेबसाइट्स की तरफ से बहुत सारे मेल्स आते हैं, उनमें बहुत सारे प्रमोशनल मेल्स होते हैं दोस्तों, एडवर्टाइजेस होती है। तो ऐसे में दोस्तों आपको उन सब मेल्स को अनसब्सक्राइब करने का ऑप्शन मिलता है और इनके लिए बहुत सारी सर्विसेज भी अवेलेबल है इंटरनेट पे जो आपको अलाउ करती है कि आप बल्क में उन सारे मेल को एट टाइम unsubscribe कर दो। पर दोस्तों ये सर्विस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज करने को नहीं मिलती है और जहां पे यूज करने को मिलती है दोस्तों वहां पे वो आपकी इंफॉर्मेशन यूज करते हैं फॉर their personal reasons. तो ऐसे में दोस्तों ये सारी चीजें तो अनसेफ है अगर आप आपकी प्राइवेसी को इंपॉर्टेंस देते हो। पर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसे यूज करके आप आपके सारे Emails को एट अ टाइम unsubscribe भी कर सकते हो और साथ में आपको आपका डेटा कहीं पे देना भी नहीं पड़ेगा और साथ में दोस्तों ये सर्विस कंप्लीटली फ्री है। तो दोस्तों वीडियो पूरी देखना, वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले वीडियो को कर देना लाइक, साथ में चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो दोस्तों चलिए आज वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इस सब के लिए दोस्तों आपको आपके पीसी की या फिर आपके लैपटॉप की जरूरत पड़ेगी। आप आपके स्मार्टफोन में कर सकते हो, पर उसके लिए आपको आपके ब्राउजर को डेस्कटॉप साइट पे स्विच करना है। अभी दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको आपकी ईमेल आईडी ओपन करनी है। ईमेल आईडी ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमने हमारी ईमेल आईडी ओपन कर ली है और यहाँ पे आप देख सकते हो हमें डजन्स ऑफ दोस्तों यहाँ पे प्रमोशनल मेल्स आ चुके हैं। तो दोस्तों हम इन्हीं मेल्स के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करने वाले हैं, जहां पे मैं आपको दिखाऊंगा कि आपको कैसे unsubscribe करना है। तो दोस्तों सबसे पहले जब आपने आपकी ईमेल आईडी ओपन कर ली तो अभी आपको क्या करना है, अभी दोस्तों यहाँ पे आपको इस मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो क्रिएट अ न्यू लेबल नाम का एक ऑप्शन होता है। यहाँ पे आपको क्रिएट अ न्यू लेबल पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक न्यू लेबल क्रिएट करना है जिस लेबल का नाम होगा दोस्तों यहाँ पे अनसब्सक्राइब्ड। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमने एक अनसब्सक्राइब नाम का लेबल क्रिएट करके रखा है और अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्रिएट के बटन पे क्लिक कर देंगे। क्रिएट के बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो unsubscribe नाम का एक जो लेबल है वो दोस्तों यहाँ पे क्रिएट हो गया। अभी दोस्तों आपको आपके Emails को unsubscribe करने के लिए क्या करना है, आपको न्यू टैब ओपन करनी है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है email unsubscribe लैबनॉल। ये दोस्तों labnol डॉट ओ आर जी का दोस्तों एक मेथड है जो कि आपको हेल्प करता है आपकी ईमेल को unsubscribe करने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो पहली लिंक आएगी आपको इसे ओपन करना है। डोंट वरी, आपको ये लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहां से सीधा इस लिंक को ओपन कर सकते हो। और इस लिंक को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ये वाला सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको दिखेगा click here to copy Gmail unsubscriber sheet to your Google Drive. तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो शीट है गूगल शीट वो आपकी गूगल ड्राइव में आपको कॉपी कर ले, कर लेनी है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आप मेक अ कॉपी पे क्लिक करेंगे और मेक अ कॉपी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये शीट आपकी गूगल ड्राइव पे कॉपी हो जाएगी। तो दोस्तों शीट गूगल ड्राइव पे कॉपी होने के बाद ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी।
जब ये शीट ओपन हो जाएगी तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो कि होगा गूगल अनसब्सक्राइबर या फिर ईमेल अनसब्सक्राइबर। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख चुका है gmail अनसब्सक्राइबर। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगर पे क्लिक करना है और कॉन्फ़िगर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों ये आपसे कुछ परमिशंस मांगेगा। उसके पहले अगर आपको साइन इन, आपने साइन इन नहीं किया या फिर दोस्तों कभी आपको दोबारा से साइन इन करने का ऑप्शन आता है तो यहाँ पे आपको आपका अकाउंट चूज करके साइन इन करना है। और साइन इन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस एडवांस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एडवांस के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना है गो टू gmail unsubscribe. यहाँ पे अनसेव बताएगा, पर दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना है। और कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस पे क्लिक करने के बाद आपसे कुछ ये परमिशंस लेगा। Don't worry दोस्तों, ये एक कंप्लीटली सेफ मेथड है जिसकी वजह से आपको कोई भी डेटा ये यूज नहीं करते। तो दोस्तों जब आप ऑथराइज कर देंगे, आप अलाउ कर देंगे, तो दोबारा से दोस्तों आपको यहाँ पे gmail अनसब्सक्राइबर पे क्लिक करना है। जैसे आप gmail unsubscriber पे क्लिक करते हो दोबारा से यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगर पे क्लिक करना है। और कॉन्फ़िगर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो स्क्रिप्ट रनिंग, और यहाँ पे दोस्तों ये जो है वो एक खुद का लेबल क्रिएट करेगा। तो दोस्तों जो आपने वहां पे लेबल क्रिएट किया था आपकी gmail पे, उसी लेबल को दोस्तों यहाँ पे आपको कॉपी पेस्ट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने कॉपी पेस्ट करके रखा था, तो यहाँ पे मैंने अनसब्सक्राइब नाम का जो लेबल था वो यहाँ पे उसका टाइटल एंटर कर दिया है। और टाइटल एंटर कर देने के बाद यहाँ पे मैं करूंगा सेव कॉन्फ़िगरेशन। जैसे दोस्तों सेव कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो the Gmail unsubscriber is now active. अभी दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे सिंपली आपको कर देना है क्लोज विंडो। और क्लोज विंडो करने के बाद दोस्तों यहाँ पे that's it, आपका पूरा काम हो चुका है। अभी दोस्तों आपको करना क्या है, अभी दोस्तों आप इसे क्लोज कर सकते हो या फिर मैं आपको डेमो के लिए यहाँ पे ऐसे ही छोड़ देता हूँ, आपको यहाँ पे दिखा दूंगा कि कैसे इसने अनसब्सक्राइब किया। बाद में दोस्तों अभी आपको करना क्या, आपके gmail में जाना है। अभी gmail में जाने के बाद दोस्तों आपको जिस भी मेल को या फिर जिस भी सर्विस प्रोवाइडर को, जिसको भी दोस्तों यहाँ पे अनसब्सक्राइब करना है उसे आपको सिलेक्ट करना है। लाइक दोस्तों यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। इसे सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे और कोई जो होते हैं उनको सिलेक्ट कर लेते हैं। लाइक दोस्तों यहाँ पे कोरा स्पेक्स अपडेट, इनको सिलेक्ट कर लेते हैं। और इनको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे, लेबल अप्लाई करेंगे, कौन सा, अनसब्सक्राइब। तो दोस्तों यहाँ पे हमने लेबल अप्लाई कर दिया अनसब्सक्राइब नाम का और सिंपली हम कर देंगे अप्लाई। जैसे हम अप्लाई कर देते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो अनसब्सक्राइब लेबल में दोस्तों ये दो मेल्स आ चुके हैं। अब ये क्या करेगा, इन मेल्स को खुद ब खुद ओपन करेगा। ओपन करने के बाद इन मेल्स पे जहां कहीं भी दोस्तों यहाँ पे अनसब्सक्राइब का बटन होगा वो उस बटन को खुद ओपन करेगा बैकग्राउंड में। उसे ओपन करने के बाद अनसब्सक्राइब की जो भी प्रोसीजर होती है उस प्रोसीजर को पूरा फॉलो करेगा इन द बैकग्राउंड और अनसब्सक्राइब करके ये मेल्स यहाँ से डिलीट भी हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसे एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं तो यहाँ पे अभी करंटली नहीं हुआ है, पर दोस्तों जब होगा तो मैं आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। तो एक बार हम क्या करते हैं, आते हैं गूगल डॉक्स में या फिर गूगल शीट्स में और यहाँ पे इसे एक बार रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों मे भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ये अपडेट हो जाएगा। तो अपडेट होने के बाद दोस्तों आपके मेल जो है वो सक्सेसफुली अनसब्सक्राइब हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे अभी आप देख सकते हो शीट में दोस्तों कुछ Emails ऐड हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेटस, जिस जिस मेल को इसने दोस्तों unsubscribe नहीं किया है उनका दोस्तों यहाँ पे नाम है, सब सब्जेक्ट है, बाद में लिंक है उस मेल की, बाद में दोस्तों unsubscribe वाली जो लिंक होती है वो भी लिंक यहाँ पे इसने ऐड कर दिया है, और बाद में दोस्तों मैसेज सेंटर यानी दोस्तों कहाँ से ये मेल आया था। तो दोस्तों यहाँ पे ये प्रॉपरली चेक करता है कि कौन सा मेल unsubscribe किया जा सकता है, कौन सा नहीं किया जा सकता है। दोस्तों हम इसे एक बार क्रॉस वेरीफाई भी कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमने दोस्तों यहाँ पे जो अनरोल मी वाला डाला था तो उस, वो दोस्तों इसने unsubscribe कर दिया। बाद में गूगल का ऑफकोर्स unsubscribe नहीं किया जा सकता तो उसने unsubscribe नहीं किया। बाद में दोस्तों who is data का भी दोस्तों यहाँ पे इसने unsubscribe नहीं किया। तो यहाँ पे हम एक बार क्या करते हैं, अनरोल वाला जाके चेक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो मेल है दोस्तों यहाँ से डिलीट हो चुके हैं। यानी कि दोस्तों जो मेल्स आप यहाँ पे ऐड करोगे वो अगर unsubscribe नहीं किए जा सकते हैं तो दोस्तों ये क्या कर देगा, उन मेल्स को एक तो डिलीट कर देगा या फिर दोस्तों उस लेबल से रिमूव कर देगा। यानी कि दोस्तों वो वाले मेल्स जो है दोस्तों वो वहां से unsubscribe हो चुके हैं, ऐसा इसका कहना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला जो मेल था वो दोस्तों हमने मेल ऐड किया था, बाद में ये वाला भी मेल हमने ऐड किया था। तो हम दोस्तों यहाँ पे अनरोल वाला ओपन कर लेते हैं और अनरोल वाला ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अगर हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमें मिल जाएगा unsubscribe वाला बटन। यहाँ पे आप देख सकते हो ये यहाँ पे बटन अवेलेबल है। दोस्तों ये वो लिंक है जो कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से ये आपके सारे Emails को unsubscribe भी कर देता है और बाद में unsubscribe करने के बाद उस लेबल से उन मेल्स को रिमूव करके नॉर्मली दोबारा से दोस्तों जहां से आपने दोस्तों उनको unsubscribe वाले लेबल में ऐड किया था उस लेबल में ऐड कर देता है। तो दोस्तों बस मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.